लगनिंग मंत्रा के आनलाइन पारचाला में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है संपूर्ण राजनीत विग्यान के अपने इस सिरीज में आज हम लोग आप से बात करना स्टार्ट कर रहे हैं राजनीत विग्यान का वह विशेवस्त जो आपके एक्जाम के लिए बहुत महत्पूर्ण है महत्पूर्ण का आशर यह है कि राजनीत विग्यान को अगर आपको समझना है तो राजनीत विग्यान की विभिन ने विचारधाराओं को समझना आवस्यक है अगर आप विचारधारा को समझ लेते हैं तो राजनीत विज्यान में किसी भी थिंकर्ष को समझना आपके लिए चुटकियों का खेल होगा बहुत आसानी के साथ आप इस बात को समझ जाएंगे कि इस विचारख के द्वारा क्या कहा गया है क्योंकि एक बार आप अठिंकर्ष को पारते हैं और उसके संदर में सवाल को लगानी की कोशिस करते हैं बड़ आप भूल जाते हैं कि इसमें क्या लगाएंगे कन्फूजन आपको क्रियेट होता है उसका एक मात्र कारण है कि हमको विचारधाराओं का आग्यान नहीं है विचारधाराओं का बेसिक एलेमेंट मालूम नहीं है तो हम लग उसी करम में आज संसित में एकदम ब्रीफ में आप से बात करना शुरू कर रहे हैं बिचारधारा का आशे क्या होता है जिसके आधार पर किसी भी दार्षनिक के द्वारा अपनी बात को अपने सिध्धान्द का प्रत्पादन करते हैं उसको बिचारधारा कहते हैं हर एक दार्षनिक का हर एक ठिंकर्ष का अपना अलग अलग ना द्रिश्टिकोन होता है जिसके अधार पर वह अपनी बात को कहना चाहता इसी विचारधारा के क्रम में सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं उदारबाद का उदारबाद का पिता है कौन उदारबाद का पिता है जानलाक कहां के हैं जानलाक है इंगलेंड के और उदारबाद का जन्म कहां हुआ आधुनिक कल में उदारबाद का जन्म हुआ है इंगलेंड में इसको पूंजी वाद भी कहा जाता है आई इसको पूंजी वाद कहते हैं इसलिए इस विचारधारा से संबंधित जितने भी चिंतक होगे सब का संपूर्ण राज़नितिक दर्शन पूझी पर ही अधारित होगा और इसी से संबंधित अरपनी बात को कहने का प्रयाश करेंगे इसलिए उद्णार बाद हुआ विचारधारा है जिसके द्वारा माना जाता है कि ब्यक्ति साध है और राज शाधन है इसले इनके द्वारा राज के संदर में एक बात कहा गया कि राज एक आवश्यक बुराई है राज को एक आवश्यक बुराई कौन से विचारधारा मानते है उदारवाद है इसने ब्यक्ति को शाध्य माना और राज को शाधन माना यह विचारधारा पूंजी बात की है लाग के अलवा, हाप्स के द्वारा, रूशू के द्वारा, जेह श्मिल के द्वारा, एडम स्मित के द्वारा, हरवेट स्पेंसर के द्वारा इसका समर्थन किया गया इसके कई प्रकार है ना युदारवाद आग का पहला प्रकार जिसके रूप में जन्म लेता है या नकारात्मक उदारवाद कहलाता है क्योंकि या राज की भूमका को अत्यन्त स्वीमित करना चाहता है यह मुलता सत्रह्मी अठार्मी सदी में आया और उनिश्वी सतावदी में यह शकारात्मक उदारवाद के रूप में परणत हो गया और शकारात्मक उदारवाद में कन्वर्ट करने का स्रेज आता है टेयच आग ग्रीन को टेयच ग्रीन भी इंग्लैंड के चिंतक है और उनके द्वारा नकारात्मक उदारवाद को शकारात्मक उदारवाद में परणित कर दिया गया दिखे मैंने कहा कि अधारणाओं का अध्यन करना अत्यनत आवस्य खया अधारणा माने आप अप्रोच को अगर नहीं पड़ते हैं तो आप रट करके राजनीत विज्ञान का अध्यन नहीं कर सकते आखिर कौन सा ऐसा कारण है कि इंग्लेंड में ही उदारवाद का जन्म हुआ और इंग्लेंड का ही व्यक्ति उदारवाद का पिता बना इसका कारण क्या है और 17-18 सदी का आखिर उदारवाद उस बीच के घटना करम में कौन से ऐसी घटनाएं हो गई जबकि 19-15 सदी में सकारातमक उदारवाद में और 20-15 सदी में ये कन्वर्ट हो गया आप लोग कल्यानकारी राज में लास की केद्वारा इसकी बात की गई वैसे माना जाता है लोग कल्यानकारी राज का नियोओ रखने का स्रेव ही टियस ग्रीन को ही जाता है बेंथम के द्वारा भी अधिक्तम ब्यक्तियों के अधिक्तम शुक की बात की गई थी लेकिन बीस्वी सदी में ये कनवर्ट हो गया तो ये तो बात थी मोटी मोटी जो हम लोग अपने अनलाइन बिस्विस प्लास में जब एक एक बुचारणारा का बात करेंगे तो डिटेल्स में इसकी बात करेंगे बड़ आपको समझनी किया हो सकता है और आपको शिंपले आता है आपके यल्टी या टीजिती के एकदाम में भी ये सवाल पूछा गया पुदारवाद का पिता काउन है या जद्मदाता काउन है जानलाग इसके बाद है आदर्श्वाद राजनीत विज्ञान की वह बिचारधारा है जो राज को साध्य मानता है और अब्यक्त को यह साधन मानता है और आदर्श्वादी विचारधारा के जन्मदाता है कौन लेटो इसका समर्थन अरस्टू के द्वारा किया गया इंग्लेंड में टेच ग्रीन के द्वारा ब्रेडली के द्वारा वोशंके के द्वारा जर्मनी में आफिक्ते के द्वारा कांट के द्वारा और हीगल के द्वारा हीगल को उगरा अधर्शवादी चिन तक कहा जाता है देखे यहां पर एक बात आपको कंफर्म हो गया होगा कि उदारवाद की प्रतिक्रिया आदर्शवाद है अगर उदारवाद को आपने समझ लिया जितने वेसिक करेक्टर इसके होंगे वे कोई वेसिक करेक्टर आदर्शवाद का नहीं होगा इसके just opposite होगा आप दूसरा एक विचार धारा है जिसको कहा गया है समाजवाद समाजवाद में दो है एक कालपनिक समाजवाद है और दूसरा है बैग्यानिक समाजवाद को के जन्मदाता है कॉरल मौर्क्स इसलिए इसको मार्क्स वाद भी कहा जाता है जबकि कालपनिक समाजवाद के जन्मदाता और इसके प्रेयुक करता है रावर्ट ओवन रावर्ट ओवन ने समाजवाद का सर्प्थम प्रेयुक किया आमार्शवाद या बैग्यानिक समाजवाद राज को सोशन का या राज की आलूचना करता है राज को सोशन का एक यंत्र मानता है जबकि इनके द्वारा राज को सकारात्मक अच्छा ही मना गया कि इसके साथ साथ कई और ही आम समाजवाद के प्रेकारों का विकाश वाज इन दोनों के वीच में जिसको लोगतांत्रिक समाजवाद कहते हैं लोगतांत्रिक समाजवाद के आज जन्म गाता आग कहा जाता है कि भारत में जेल नहरू हैं इसका समर्थन अध्यव प्रिकाश नारेल और मानवेंद्र नाथराय के भी द्वारा किया गया इसके अलमा है आराजनितिक बुचारधारा में फेबियन वाद का जन्म हुआ एया इंग्लेंड में और सिड्नी वेब सिड्ने वेब, बर्नार्ड शाँ, बर्नार्ड शाँ, तथा ओलिवर, पैथिक लोरेंस, एवंग अन्य लोगों ने इसका समर्थन किया यही समाजबात का एक प्रिकार है जो धीरे-धीरे परिवर्थन पर बल देता है इंग्लेंड में ही समाजबात का एक अन्य परिकार जन्म लिया जिसको स्रैनी समाजबात कहा जाता है गिल्द या स्रेनी समाजवाद के जनमदाता है जीडियच कोल इसके जनमदाता है जीडियच कोल इनका मानना है कि स्रेणियों के गठन से समाज में समानता की स्थापना की जा सकती इसके आलावा एक समाज है ये समाजवाद का प्रकार है स्रम शंगवाद स्रम शंगवाद के जन्मदाता है आजार्ज शूरेल एवं पूली तिये यह करानतिकारी समाजवाद है इसलिए इसको मार्श वाद के समान माना जाता है जितने अन्य समाजवाद है उसे अलग हट करके है आप विचारधारा में एक अन्य विचारधारा है जिसको आराजक्तावाद कहा जाता है आराजक्तावाद के जन्मद आता है बिलियम गार्डविन इस पर आधारी सवाल आपकी गाम के लिए इसले महत्कों है क्योंकि इसमें आपको एक आता है कि आराज को आनावश्यक बुराई किस्ने माना यह बात है आराजक्तावाद से सम्मद भारत में भी महात्मा गांधी का आराजनीतिक चिंतन को दार्षनिक आराजक्तावाद के नाम से जाना जाता है देखेजिए इस विचालहारा के साथ शाथ एक अन्य विचालहारा है जिसको कहा जाता है बहुलवाद यह संप्रभुता को बेभाजित करने की बात करता है इनका मानना है कि संप्रभुता केवल राज का हेतत तो नहीं है बलके अन्य संस्थाएं और अन्य संगठन भी संप्रभुता में सहभागे हैं और इस बहुलवादी विचालहारा के जन्म दाता है वान गिर के स्रम शंगवाद का पिता कौन है जार्च शूरेला और पोलीतिय है आप क्वाया की वह ग्यानिक समाजवाद का पिता कौन है कौल मौर्श है समाजवाद का पिता कौन है रावर्ट हैं फेविएंबात का प्रत्वादन किसनी के असी वैबने भारत में लोगतांत्रिक समाजवाद है या फेवियंस समाजवाद है लोगतांत्रिक समाजवाद है भारत में लोग जितने भी राजनितिक चिंतक हैं या भारत के सम्वेधान में किस समाजवाद का प्रभाव है लोकतांत्रिक समाजवाद और फेवियन समाजवाद दूनों का है क्योंकि हमारे नीत निदेशक शिद्धान पर पूर्णतया प्रभाव पड़ा है कि इसका इंग का नोट्स बनाए हम लोग निरंतर अपने इसी क्लास इसी प्रकार से अपने क्लास को कंटिन्यू करते रहेंगे हमारा ये विचारधारा का क्लास आज का यहीं तक है आप निरंतर देखते रहें लर्निंग मंत्रा के आनलाइन पर शाला को जैहिन जैभारत